नमस्कार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, khortha भाषा व्याकरण का यह क्लास सिक्स है। इससे पूर्व मैं पांच क्लासेस ले रखा हूं जो आपको YouTube पे मिल जाएगा। अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो आप उन वीडियोस को भी जाके देख सकते हैं, ताकि पेपर टू के रूप में अगर आपने khortha सेलेक्ट कर रखा है और khortha अगर सेलेक्ट कर रखा है तो उसमें व्याकरण सेक्शन है, तो वहाँ से जो प्रश्न पूछे जाएंगे वह आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। तो आज का जो टॉपिक है फ्रेंड्स वह है काल। काल से क्या क्या मतलब काल होता क्या है, यहाँ से किस तरह से प्रश्न बनते हैं या फिर विगत वर्षों में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, इन सब पे हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। एक बात और बता दूं कि यह जो कंटेंट है फ्रेंड्स एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, मीन्स एग्ज़ाम को ध्यान में रखकर मैं तैयार किया हूँ। अगर आप कोई साहित्यिक रचना के बारे में सोच रहे हैं तो थोड़ा यह वीडियो को अवॉइड करना है। बाकी जॉब लेना है तो आप पढ़ लीजिए, जॉब ले लीजिए, देन आप khortha के साहित्य में अपना योगदान दे सकते हैं। तब आपको बहुत समय मिलेगा क्योंकि आप एक स्टेप, अपना लाइफ का एक स्टेप को पार कर चुके होंगे। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के आते हैं वीडियो पे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानिए कि काल कहते किसे हैं। काल यानी समय। तो आप समझिए कि काल जो टॉपिक है उसके माध्यम से हम क्या समझेंगे कि कोई भी काम जो हो रहा है वह अभी हुआ है या पहले हुआ है या भविष्य में होगा। तो इन सब चीज़ों को अगर हम कोई वाक्य लेते हैं तो हम कैसे जज कर पाते हैं कि यह वाक्य जो पहली घटना घटी है उसके बारे में बता रहा है और कोई वाक्य है जो अभी जो काम चल रहा है उसके बारे में बोला जा रहा है ना। जैसे मैं मैं खाना खाया था तो था लगाए तो भूतकाल है, मैं खाना खा रहा हूँ मतलब अभी वर्तमान में खा रहा हूँ। तो इस काल टॉपिक में हम इन्हीं चीज़ों को समझेंगे और थोड़ा सा एग्जाम ओरिएंटेड क्या क्या एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं वह देखेंगे। ठीक है, थोड़ा सा jssc का भी इंटरेस्ट काल में कम होता है क्योंकि मैं पिछले वर्ष के प्रश्नों को ढूंढा तो दो तीन चार पाँच ही क्वेश्चन इस तरह से, मतलब पाँच से नीचे ही क्वेश्चन अब तक जितने भी khortha के प्रश्न पूछे गए वहाँ से पूछा गया। तो आपको भी ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ये ईजिली हो जाएगा। ठीक है, चलिए परिभाषा से आते हैं। ठीक है, तो क्रिया के जिस रूप से किसी कार्य के होने का समय, किसी कार्य के होने का समय का पता चले या ज्ञात हो उसे काल कहते हैं। प्रीवियस ईयर में एक क्वेश्चन पूछा गया था काल के कितने भेद हैं, तो समझ सकते हैं ना किस लेवल के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो आपको पता रखना है कि काल के तीन भेद हैं। तो पहला है बीतल काल यानी भूतकाल, जो पहले बीत चुका है, बीते हुए समय में कोई कार्य हुआ है तो वह क्या कहलाएगा, बीतल काल यानी भूतकाल। दूसरा है चलवैया यानी वर्तमान काल, और तीसरा है अवैया यानी भविष्यत काल। ठीक है, तो आने वाला समय मतलब अवैया भविष्यत काल। ठीक है, इसके अलावा कुछ बातें और जान लीजिए जो मैं नोट में लिख रखा हूँ, इसे मैं बाद में अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, फिलहाल यहाँ बस जान लीजिए, सुन लीजिए। वर्तमान काल का बोधक प्रत्यय, थोड़ा सा एक मिस्टेक है, इसे ले जाइए भूतकाल में और इसे ले आइए वर्तमान काल में, बाकी मैं पीडीएफ में इसे सुधार दूंगा। यहाँ हो जाएगा ल और यहाँ हो जाएगा अ और ओ, ठीक है। तो वर्तमान काल का बोधक प्रत्यय क्या है? तो अ और ओ। जैसे क्या होता है कि हम खा ही, तो मतलब हम खा ही, तो अ है ना, अ इस तरह से। बाकी इसे मैं एक्सप्लेन करता हूँ आगे डिटेल में, मैं लिख रखा हूँ मतलब सारे काल का चार्ट बना के, ठीक है। भूतकाल का बोधक प्रत्यय क्या है? तो ल। जब भी मुख्य क्रिया के लास्ट में ल लगा हो तो वह जरूर, थोड़ा सा यहाँ पे मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा कि ल जो है अगर मुख्य क्रिया में लगा है और सहायक क्रिया में लगा हुआ है तो निश्चिंत रहिए वह वाक्य क्या किस चीज़ का होगा, तो भूतकाल का होगा। बाकी जब भूतकाल पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे। भविष्यकाल बोधक प्रत्यय क्या होता है? ब और त। जब ब और त लास्ट में लगा हो मुख्य क्रिया के लास्ट में तो वह जनरली भविष्य काल में आता है, ठीक है। तो चलिए और डिटेल से इसको समझते हैं। आज की इस क्लास में जनरली हम लोग वर्तमान काल को देखेंगे, बाद में भूतकाल then भविष्य काल को समझेंगे। वर्तमान काल जिसे हम टटका चलवैया काल भी कहते हैं, तो क्रिया जोन समय घटित हो है वो वर्तमान काल कहला है। तो मतलब क्रिया, जब भी कोई क्रिया होता है तो वह तो जब हो रहा है वह तो वर्तमान में ही होता है ना, तो वह क्या कहलाता है? वर्तमान काल कहलाता है। बाद में जब समय बीत जाता है तब वह क्या बन जाता है? भूतकाल बन जाता है, ठीक है। वर्तमान काल का भी भेद पूछा जा सकता है, तो वर्तमान काल के कितने भेद हैं? तो तीन भेद हैं, ठीक है। और भूतकाल के कितने भेद हैं? छह भेद हैं। और भविष्य काल के भी तीन भेद हैं। तो ये बेसिक चीज़ें आप ध्यान में रखिए। वर्तमान काल के भेद जो है वह सामान्य वर्तमान काल है, ताताही, अधपूरा, चल चलित वर्तमान, इसे समझिए हिंदी में तत्कालिक अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं, ठीक है, कि जो चल ही रहा है, खत्म नहीं हुआ, कंटिन्यूअस टेंस होता है ना, उस तरह से ये कंटिन्यू है। तीसरा है सकाहा, संदिग्ध वर्तमान या संभाव्य या संदिग्ध वर्तमान काल, मतलब जिसमें शक है कि वह पढ़ रहा होगा कि नहीं पढ़ रहा होगा, इस तरह का, मतलब कि वो बोल सकते हैं वह पढ़े तो होते, तो मतलब पढ़ भी रहा होगा नहीं भी पढ़ रहा होगा ना, तो यहाँ पे क्या है, सकाहा है, संभावना है, ठीक है। चलिए एक एक करके इनको भी हम एक्सप्लेन करते हैं। सामान्य यानी सामान्य वर्तमान काल, जो क्रिया के रूप से ई पता चले है कि क्रिया टटका यानी टटका पहरे हेवे के या करे के भाव पुरछा यानी बोध होता है, वो क्या कहलाता है? सामान्य वर्तमान काल का है। मतलब जिस सेंटेंस से यह पता चले कि कार्य अभी अभी खत्म हुआ है या फिर जनरल सेंटेंस लगे कि मैं पढ़ता हूँ, तो यह क्या कहलाएगा? सामान्य वर्तमान काल का सेंटेंस कहलाएगा। चलिए इसे चार्ट के माध्यम से मैं समझाता हूँ, आप देखिए, बार बार देखिएगा तो ऐसा ही कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसे मैं अरेंज कर दिया हूँ सब्जेक्ट और सिंगुलर प्लूरल के रूप में। तो जब प्रथम पुरुष यानी स्वयं का बात हो तो हम यानी हम या हमें पढ़ ही, मतलब मैं पढ़ता हूँ, तो सिंपल सेंटेंस से पढ़ के ही आपको पता चलेगा कि यह क्या है, सामान्य वर्तमान काल है।
हमें पढ़ ही या पढ़ हो या पढ़ ही है, ये तीनों सही है। बहुवचन जब एक से अधिक लोग हैं तो क्या होगा कि हामिन पढ़ ही या पढ़ हो या ही है, ठीक है। मध्यम पुरुष जब दूसरे सामने वाले बंदे के बारे में बात किया जाए तो क्या कहेंगे? तोय पढ़ हैं। तो अ हे आ रहा है ना, इसे मैं आगे और चार्ट के रूप में बताऊंगा, क्लियर हो जाएगा। तोहिन पढ़ हा, जब दो का बारे में, सामने दो बंदे के बारे में बात हो तब। तीसरे बंदे के बारे में बात हो तो ऊ पढ़ है, तो ऊ पढ़ है, ठीक है। ओखिन पढ़ हत, तो सिंपल है, सामान्य वर्तमान काल इस तरह से आप समझ सकते हैं। दूसरा जो वर्तमान काल का भेद है फ्रेंड्स, वह है ताताही यानी अधपूर्वा चल चलित वर्तमान काल। अधपूर्वा मतलब जो अभी पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, और चल चलित मतलब चल ही रहा है अभी, लेकिन क्या है, वर्तमान में चल रहा है, ठीक है। तो वह क्या कहलाता है? ताताही, अधपूर्वा और चल चलित वर्तमान काल। चलिए डेफिनेशन देखते हैं। जोन क्रिया के रूप से ई पता चलो है कि काम शुरू है और चल रहल है, एखन पूरल नखे, ऊ का कहलाए? ताताही, अधपूर्वा या चलचलित वर्तमान काल कहा है। चलिए इसे भी चार्ट के माध्यम से समझिए। जैसे में प्रथम पुरुष के बारे में बात किया जाए तो हम पढ़ रहल ही, मतलब मैं पढ़ रहा हूँ, तो अभी भी मैं मतलब वर्तमान में मैं पढ़ रहा हूँ, लेकिन पढ़ ही रहा हूँ, खत्म नहीं हुआ है, तो वह क्या कहलाएगा? चल चलित वर्तमान काल। उसी प्रकार से हामिन पढ़ रहल ही, तोय पढ़ रहल है, तोहिन पढ़ रहल हा। अन्य पुरुष में देखेंगे तो ऊ पढ़ रहल है या ओखिन पढ़ रहल हत। अभी मैं नोट में बताया था कि लास्ट में ल लगा हो तो भूतकाल होता है, लेकिन एक बात यह भी मैं बताया था कि मुख्य क्रिया के साथ साथ सहायक क्रिया में भी ल लगा होना चाहिए। तो यहाँ पढ़ है, यहाँ पे अगर भूतकाल में जब सेंटेंस आएगा तो यही क्या बन जाएगा? ऊ पढ़ल रहल हल, तो हल लग जाएगा। ल ल का प्रयोग आपको पूरा मतलब सेंटेंस में ही दिखेगा, तब वह क्या कहलाएगा? भूतकाल कहलाएगा। जब भूतकाल देखेंगे तो वहाँ पे क्लियर होगा, ठीक है। सकाहा या संदिग्ध वर्तमान काल, मतलब जहाँ पे संदेह हो। डेफिनेशन देखते हैं। जोन क्रिया रूपे कोनो कार्य वर्तमान काले होवे के संदेह बुझा है, वो क्या कहलाता है? संदिग्ध वर्तमान काल कहलाता है। कि मतलब वर्तमान काल में होने का संदेह है, मतलब लग रहा है हुआ भी होगा, नहीं भी हुआ होगा, तो इस तरह जो सेंटेंस होगा वह क्या कहलाएगा? सकाहा संदिग्ध वर्तमान काल का सेंटेंस कहलाएगा। एग्जाम्पल से समझिए कि हम पढ़ैत तीसरा है सकाहा या संदिग्ध वर्तमान काल। तो जोन क्रिया रूपे कोनो कार्य वर्तमान काले होवे के संदेह बुझा है, मतलब वर्तमान काल में ही हो रहा है लेकिन संदेह है कि हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, तो क्या कहलाता है? वो संदिग्ध वर्तमान काल कहलाता है। चलिए इसे सेंटेंस से समझते हैं। देखिए इस मतलब सकाहा संदिग्ध वर्तमान काल के अगर प्रॉपर सेंटेंस देखें तो वह है अन्य पुरुष, कि जब हम किसी अन्य व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, ऊ पढ़ैत होतो या होवत, ठीक है, वह पढ़ैत होतो या होवत या पढ़ैत हता, ये सब सही है, ठीक है। मतलब संदेह है कि पूछा कि वो क्या कर रहा होगा, तो यहाँ पे बता रहा हूँ पढ़ैत होतो, तो ज़रूरी नहीं कि पढ़ ही रहा होगा, हो सकता है मोबाइल भी चला रहा हो, मूवी भी देख रहा हो, लेकिन जनरली यहाँ पे संदेह है कि वो पढ़ रहा होगा, जनरली वो पढ़ता है, अभी भी वह पढ़ रहा होगा, तो यह यहाँ पे शक हो रहा है और वर्तमान काल का सेंटेंस है, तो वह क्या कहलाएगा? संदिग्ध वर्तमान काल। जैसे मैं ओखिन पढ़ैत हता या ओखिन पढ़ैत होथुन, ठीक है, तो यह क्या है? ये मतलब तीसरा है सकाहा या संदिग्ध वर्तमान काल। जोन क्रिया रूपे कोनो कार्य वर्तमान काल होवे के संदेह बुझाए, वो संदिग्ध वर्तमान काल कहा है। मतलब वर्तमान काल में होने का संदेह हो रहा है कि मतलब वर्तमान काल में वह हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसका संदेह हो तो वह क्या कहलाता है? संदिग्ध वर्तमान कहलाता है। इसे एक सेंटेंस से समझिए। इसका प्रॉपर सेंटेंस है, अन्य पुरुष का एक सेंटेंस है, ऊ पढ़ैत हता होतौ या होवत, ठीक है। इन तीनों सेंटेंस को समझिए कि ऊ पढ़ैत होतौ मतलब कि अभी जब किसी के बारे में बात कर रहे हैं कि फलना क्या कर रहा होगा, मतलब क्या कर रहा है, तो वहाँ पे तुरंत बता, बता सकते हैं कि वो पढ़ैत होतो। तो संदेह है ना कि पढ़ भी रहा होगा, मोबाइल भी चला रहा होगा, कुछ और भी कर रहा होगा, लेकिन सेंटेंस है वर्तमान काल में अभी का बात किया जा रहा है, अभी वो क्या कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से समझिए कैसे सकाहा और संदिग्ध वर्तमान काल को आप पकड़ सकते हैं। बाकी कुछ और चार्ट मैं आगे बताऊंगा जहाँ से आप रटना मुझे उचित नहीं लगता है, मतलब बार बार चीज़ों को इतना प्रैक्टिस कर लिया जाए कि आपको समझ में आ जाए कि मतलब हाँ यही सही है, ठीक है। तो आगे एक और सेंटेंस देखिए कि ओखिन पढ़ैत हता या ओखिन पढ़ैत होथुन, ठीक है। तो यह भी क्या है कि मतलब संदेह है, तो यह वर्तमान काल का संदिग्ध वर्तमान काल है। प्रथम पुरुष में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कि मतलब जब मैं खुद ही पढ़ रहा हूँ तो फिर संदेह कैसा कि मैं ही पढ़ रहा हूँ, लेकिन एक तरह से सोचा जा सकता है कि कोई पूछा कि अभी तुरंत ही पूछा कि क्या कर रहा था, तो अगर आप मोबाइल भी चला रहे थे, पढ़ भी रहे थे, कुछ और भी कर रहे थे, तो आप बोल सकते हैं कि हम पढ़ैत या पढ़ैत होबो या हमिन पढ़ैत हवब, ठीक है, तोही पढ़त हमें और तोहिन पढ़ैत हबा या हमें। तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये थर्ड सेंटेंस आपको प्रॉपर इस टेंस का क्लियरेंस करता है और ऐसे ही आप ध्यान रखिए। बाकी हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ भी डिस्कस करेंगे, आपको वहाँ पे क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। आगे भूतकाल या बीतल काल है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी है, तो मैं चाहता हूँ चीज़ों को आराम से बताऊँ। भूतकाल में चूँकि भूतकाल के कितने छः भेद हैं, तो छः को मैं बताऊँगा डिटेल में अगले क्लास में। इसको मैं क्लास को बांट दे रहा हूँ और कुछ और चीज़ें जो वर्तमान काल के मैं नोट में रखा हूँ उसे मैं बता देता हूँ। भविष्य काल आ गया, इसके तीन भेद हैं, ध्यान रखिए, और संभाव्य भविष्य काल ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ नोट है, जैसे मैं वर्त मूल क्रिया संगे वर्तमान काल के ह चाहे सहायक क्रिया में हो, ही, है, हैन, हौ, हे, हो, हा लगल रहे। तो आपको ध्यान रखना है कि मूल क्रिया में लास्ट में ह लगा रहता है, ठीक है। और उसके साथ लास्ट में क्या कि पढ़ो, पढ़ो हो और पढ़े हैं, इस तरह से रहेगा, तो वह क्या कहलाएगा? वर्तमान काल का सेंटेंस कहलाएगा। भूतकाल के क्रिया चाहे सहायक क्रिया संगे लास्ट में ल प्रत्यय लगा के भूतकाल बनवल जा है, जैसे, तो ये ध्यान रखिए, ठीक है। और इसके अलावा सहायक क्रिया देखिए मैं बता दिया हूँ यहाँ पे बॉक्स बना के कि सामान्य वर्तमान काल के सहायक क्रिया क्या क्या है। तो हो, ही, हौ, हौन, हे, हा, हैन, हथी, हथिन, हथ, हथे, ठीक है। ताताही या अधपूर्वा चलचलित वर्तमान काल में लागल या रहल हो, ही, हौ, हौन, हे, हा, हे, हैन, हथिन, हथु, हथुन, तो ये नहीं याद रहेगा, ठीक है। इसका सही उपाय है प्रैक्टिस, ठीक है। तीसरा है सकहा या संभाव्य वर्तमान काल, तो इसका क्या है? हतय, मतलब वह वह खेलित हतय या वो पढ़ैत होतो, ठीक है। तो ये सब हतैन, हत, हतक, हता, हतौ, हतुन, हथुन, ठीक है। चलिए ध्यान रखिए, बाकी नोट्स मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, वहाँ से भी रिवाइज कर सकते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स काल से बनने वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है फ्रेंड्स, हम खाए रहल ही बाइके कौन काल कर प्रयोग हेल है? राजस्व कर्मचारी 2017 यानी रेवेन्यू क्लर्क में यह प्रश्न पूछा गया था। ऑप्शन है पूरा वर्तमान काल, सामान्य वर्तमान काल, तत्कालिक वर्तमान काल और सभी। तो चलिए सबसे पहले आते हैं हम सेंटेंस पे और समझने का प्रयास करते हैं। हम खाए रहल ही मतलब अभी भी मैं खा रहा हूँ, मतलब काम क्या है, शुरू है और चल रहा है वर्तमान में। तो अभी इस, इसके लिए हम लोगों ने क्या पढ़ा था, अभी मैं नीचे करता हूँ। सेम रहल ही का सेंटेंस मैं आपको बताया था, अगर आप बार बार देखेंगे तो ईजिली आंसर कर पाएंगे। तो क्या था, चल चलैत, ताताही या अधपूर्वा वर्तमान काल। तो देखिए हम पढ़ रहल ही और वहाँ पे क्या था, हम खाए रहल ही। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, चल चलैत वर्तमान काल। देखिए कई बार क्या होता है ना कि एक ही सन, मतलब जो सन ये टेंस है उसका नाम अलग अलग होता है। तो चल चलैत यानी तत्कालीन वर्तमान काल, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। एक सामान्य वर्तमान काल है, एक तत्कालीन वर्तमान काल है और दूसरा क्या है, संदिग्ध या सकहा वर्तमान काल है। तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, दीनमणि जी के मते खोरठा साहित्य के कई गो काल विभाजन करल है। जब भी क्वेश्चन पूछेगा ना तो क्या है कि अल खोरठा हिंदी के जैसा नहीं है कि हर चीज़ मतलब, मतलब मानक रूप तय नहीं किया गया है, तो मतलब लेखक के आधार पे आपसे पूछा जाएगा। तो दीनमणि जी के मते खोरठा साहित्य के कई गो काल विभाजन करल हत, तो ये संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता में यह पूछा गया था, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो बी तीन गो। काल के कितने भेद हैं, तो तीन ठो भेद है ना। उसी तरह भूतकाल के छह भेद हैं, भविष्य काल के तीन भेद हैं। मेनली यही याद रखिए, यह भी पूछा जा सकता है, ठीक है।
चलिए भविष्य का क्वेश्चन है, इसको भविष्य काल पढ़ेंगे तब देखेंगे, ये भी भविष्य का क्वेश्चन है। अब यहाँ देख लेते हैं, ए के झा के मते बीतल यानी भूतकाल के कै गो भेद है, तो छः गो भेद है। चलिए उसको भी हम लोग भूतकाल में देखेंगे। और ये भी भविष्य काल का क्वेश्चन है, एक बेहतर लागे सी चल चले तो वर्तमान काल। चलिए वो पढ़ रहल है मतलब अभी भी पढ़ रहा है, ठीक है, वो पढ़ रहल है, अभी भी पढ़ रहा है, तो यह भी क्या हो जाएगा, सी चल चलित वर्तमान काल या तत्कालिक वर्तमान काल। मैं बोला ना, ये भी ध्यान रखना है आपको, मैं नोट्स में सब लिख दिया हूँ। हाँ खाई पा रहा हूँ ये समावी भविष्य गजाधर महतो। हाँ अगला प्रश्न है, गजाधर महतो प्रभाकर जी के मते वर्तमान काल के कते भेद है, तो इसका भी सही आंसर है तीन ठो, ठीक है। भूतकाल बनवे ले मूल क्रिया में ल जोड़ा जाता है, भूतकाल में देखेंगे। सरंची पेठिया गेल रहे, भूतकाल का क्वेश्चन है। भविष्य काल बनाने के लिए क्या करते हैं वह है, ठीक है। तो यह था फ्रेंड्स वर्तमान काल, और मैं अपने स्तर से कोशिश किया आपको बताने का। उसके अलावा फ्रेंड्स बेस्ट वे है चीज़ों को अच्छे से मतलब ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने के लिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। कई बार क्या होता है कि मतलब इतना फ्लो बन जाता है हमारा पढ़ते पढ़ते कि मतलब चीज़ें कंसेप्ट अगर थोड़ा कन्फ्यूज़न वाला भी है तो भी हम सही आंसर कर पाते हैं, क्योंकि हमने उस तरह से बार बार प्रैक्टिस कर रखा है, ठीक है। इसके अलावा आप और अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो Study4Goals Android app है, उसे डाउनलोड कीजिए। वहाँ पे आपको मैं generally free full length test वगैरह, सेक्शनल टेस्ट वगैरह ये सब भी अवेलेबल होते हैं। और इसके अलावा इस पार्ट से यानी काल से बनने वाले अन्य तो मैं दस प्रश्न जोड़ देता हूँ ताकि पढ़ के तुरंत कुछ कंसेप्ट क्लियर करने के लिए क्वेश्चन कर लिए जाए। और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए आप ऐप डाउनलोड कीजिए और किसी प्रकार की क्वेरी है तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है, उससे संपर्क कीजिए। अगला क्लास कारक का तो नहीं होगा, अगला क्लास हम लोग भूतकाल का करेंगे, देन भविष्य काल का, उसके बाद हम लोग कारक पढ़ाएंगे पढ़ेंगे। इसके अलावा आप Study4Goals के Telegram Channel से भी जुड़ जाइए, वहाँ पे भी Daily Quizzes करवाए जाते हैं, तो वहाँ पे भी आप अपना तैयारी को माप सकते हैं। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हम लोगों ने khortha की बेस्ट प्रिपरेशन के लिए आप सबों के लिए लगभग नौ से दस हज़ार प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का एक कोर्स बना रखा है, झारखंड सचिवालय दो हज़ार बाईस khortha भाषा। और यह नगर पालिका सेवा संवर्ग और विशिष्ट योग्यता उसके लिए भी सेम सिलेबस है। तो यहाँ पे पचास फुल लेंथ टेस्ट है। वर्तमान में जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो तैंतालीस टेस्ट अपडेट किए जा चुके हैं, रिमेनिंग सात टेस्ट भी अपडेट कर दिए जाएंगे। साथ ही टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट है, मतलब एक एक टॉपिक का अलग दस दस क्वेश्चन कर करके इस तरह से सेक्शनल टेस्ट है। और अब तक जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हुए हैं वो ओरिजिनल पेपर मतलब जैसे एग्जाम हुए हैं उस प्रकार से बनाया गया है। तो आप यहाँ पे जाके टेस्ट से जुड़ सकते हैं। और ये चीज़ें जनरली मैं ही सिलेक्ट करता हूँ, और अगर कोई और भी सिलेक्ट कर रहा है तो विशेषज्ञों के द्वारा ही सिलेक्ट करवाया जाता है, ठीक है। मिनिमम प्राइस पे आप Study4Goals को सहयोग कर सकते हैं ताकि और भी कंटेंट हम आप तक ला सकें, ठीक है। इसके अलावा झारखंड जीके, झारखंड भूगोल, झारखंड का इतिहास, झारखंड का भूगोल, ये सब कंटेंट एक एक करके अपडेट हो रहे हैं, तो आप Study4Goals पे जुड़े रहें। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और मैं फिर से कहता हूँ कि मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, अगर आपको सफल होना है तो आपको पढ़ना ही होगा।
और दूसरी बड़ी बात, जो सफलता है ना वो दो चीज़ खोजता है, एक तो मेहनत, दूसरा पैसेंस। आपको पैसेंस भी बनाए रखना है। जनरली क्या करते हैं बच्चे, एग्जाम का डेट नहीं आता पढ़ना छोड़ देते हैं, फिर एग्जाम का डेट आता है पढ़ने लग जाते हैं। तो फिर लोगों ने 2 लाख लोगों ने फॉर्म भर रखा है, सिलेक्शन 500-600 का होगा, तो कुछ तो आपको यूनिक करना होगा ना। तो वही मैं बता रहा हूँ, बार बार पढ़िए और जो चीज़ें नहीं समझ में आता है YouTube पे बहुत कंटेंट अवेलेबल है, जाइए वहाँ पे। आपको अब ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं बना सकता कि मतलब कंटेंट नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो डिजिटल ज़माना है, यहाँ पे आप अगर मेहनत करते हैं तो आपको जॉब लेने से कोई नहीं रोक सकता। उसके बाद आप मस्ती करते रहिएगा, कौन रोकता है, ठीक है। तो friends, all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।